जिन्दगी लंबी नहीं, बड़ी होनी चाहिए। कि डायलोग तो हम पता नहीं कब से सुनते आ रहे हैं, लेकिन एक मा बेटे को ये लाइन जीते हुए दिखाया है फिल्म सलाम वैंकी में। Yes, I am talking about काजोल और विशाल जी ट्वा स्टार फिल्म सलाम वैंकी, जिसका ट्रेलर अल्रेडी रिलीज हो चुका है और जिस जिसने ट्रेलर देखा है, I am sure वो सब इस ट्रेलर को देखके emotional तो जरूर हुए होंगे। जहां हर कोई बॉलिवुड में आजकल सिर्फ साउट फिल्म के रीमेक्स बनाने में लगा है और इतना ही नहीं, आजकल पूरी की पूरी फिल्म देखने के बाद भी आप ना तो कहानी और ना ही कारेक्टर से connect कर पाते हैं, क्यूंकि वो बात होती ही नहीं, वहीं आब ऐसे में बॉलिवुड आक्ट्रिस काजोर लेकर आ रही है, इसे एक ऐसी फिल्म जिसे देख के आप सभी काफी जादा emotional और inspired हो जाएंगे, So, Hello and Welcome to India News और मैं हूँ आपके साथ उल्विशी शर्मा, तो चलिए आज बात करते हैं फिल्म सलाम वैंकी के बारे में, जिसमें काजोर प्ले कर रही है सुजाता का कारेक्टर और उनके बेटे वैंकी का कारेक्टर प्ले कर रही है विशाल जेठवा, जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दे विशाल जेठवा वही हैं जिन्हें आपने मर्दानी 2 में विलेन बने देखा था, इसके साथ ही फिल्म में राजीव खंडेलवाल, प्रकाश राज और राहूल बोस भी नजर आएंगे And also the trailer revealed that Aamir Khan will be playing an important role in the film इस फिल्म के स्टॉरी तो खास हैगी लेकिन इसके साथ ही इस फिल्म की कास्टिंग भी काजोल के लिए काफी खास है बता दे काजोल के साथ 1992 में फिल्म बेखुदी से डेब्यू करने वाले आक्टर कमल सदाना almost 30 years बाद वापसी करने जा रही है जी हाँ फिल्म सलाम वैंकी में काजोल के साथ एक बार फिर नजर आएंगे कमल सदाना बेखुदी के बाद कमल दिव्या भार्ती के साथ फिल्म रंग में नजर आये थे और ये फिल्म सूपर हिट हुई थी और कमल रात और रात स्टार बन गए थे अपने ताइम पे कमल वास दी नेशन हाथ थ्रॉब फिल्म में भी कमल एक एहम भूमी का निभाएंगे आपको बता दे रेवधी केप कमल कास्टिंग अजर अजर आजर पिल्म के स्टार के बारे में जहां बेटे की हेल्फ दिन पर दिन बिगड़ती जा रही है और माँ हर वो कोशिश कर रही है ताकि वो अपने बेटे को हर वो खुशी दे सके ट्रेलर में दिखाया है कि कैसे एक माँ अपने बेटे के जाने से पहले उसको साबित करती है कि जिन्दगी लंबी नहीं बड़ी होनी चाहिए और कैसे एक माँ अपने बेटे की जिन्दगी को बड़ा बनाती है क्या है वो माँ बेटे के बीच की वो खास बाते और वादे जो उन्हें पूरे करने है वेल एम शॉर इस फिल्म से स्पेशली हर एक मॉम डेफिनिटली कर पाएगी यह फिल्म ना ही सिर्फ इमोशनल करती है बलकि इंस्पायर भी करती है और यही डिरेक्टर रेविती को चाहिए था एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कि यह कहानी उनके दिल के बेहत करीब है and she also said that she believes moms are the real heroes and truly moms are the real heroes और यही उन्होंने इस फिल्म से बताना चाहा है और वो इस ट्रेलर से हम सब को इंस्पायर करने में successful रहे आपको बता देए इमोशन से भरपूर फिल्म सलाम वैंकी will be releasing on 9th of December so please जाए और देखिये मा बेटी की खास कहानी and also don't forget to subscribe our channel